इस वीडियो में आज आपको बताऊंगी विलाउज में कपस डालने का तरेक का वीडियो को लाश्क तक जरूर देखें वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए अगर कुछ पूछना हो तो कॉमेंट बोक्स में कॉमेंट करके पूछ सकते हैं अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो पलीज मेरे चैनल को सस्क्राइब जरूर कर दीजिए ये देखें मैंने विलाउज का आगे का इसा कट कर रखा है कटोरी वाले विलाउज में यानि कपस वाले विलाउज में अस्तरे दो लगाने होते हैं ये देखें मैंने दो अस्तरे कट कर रखे हैं अस्तर की लंबाई मैंने रखी है साड़े 15 इंच जो मैंने त्यार रखना है उससे दो इंच बड़ा रखूंगी नीचे से मुड़ाई के लिए ठीक है इसका 13 मैंने रखा है साड़े 5 इंच आर मूले 6 इंच चेश्ट इसकी त्यारी रखूंगी मैं 36 इंच है मेरे पास 36 इंच का चोथा इंच नो इंच और ये मैं दो इंच मार्जन का रखूंगी अब मैं जो ये मैंने अस्तर दो कट कर रखे हैं इसमें से एक अस्तर को उठाऊंगी और बिलाउज वाले उपर वाले इसे को उल्टी साइड से रखते विए ये देखिए इसको इस पे चिपका दूँगी ठीक हैं ये देखिए मैंने इसको चिपका लिया और मैं ये दूसरा आस्तर लूँगी जो ये मैंने कट कर रखा है और इसको सिरफ उपर की साइड से चिपकाऊंगी शिलाई लगा लूँगी उपर की साइड से और नीचे से पूला रखूंगी ठीक है ये देखिए मैंने उपर की साइड लाई लगा ली अब मैं इसको डबल फोल्ड करूंगी इस परकार से और पहले इसका गला टटींग करूंगी ये देखिए यहां से धाई इंच रखूंगी मैं और गले की लमबाई में रखूंगी साथ इंच आप अपने कूर्डिंग रख सकते हैं और यहां से गोलाई में सेप देदूंगी और इसको कट कर लूँगी ठीक है कट करने के बाद मैं इस पर पाई पिन निकालूंगी ये देखिए मैंने पाई पिन निकाल ली अब मैं यहां से उपर की साइड से गले वाली साइड से दस इंच पे एक निसान लगाऊंगी और एक निसान दूसरी साइड दस इंच पे लगाऊंगी ठीक है यह इस परकार से और मैं यह जो दो हिस्से हैं उपर वाले इनको उठा दूंगी इस परकार से और जो यह निसान मैंने लगाए हैं यह नीचे उतार लूँगी ठीक है यह देखिए मैंने निसान निचे की साइड लगा लिये और एक निसान मैंने बीच का बिलाउज के बीच का लगा लिया अब मैं यह कटोरी लूँगी और जो यह मैंने निसान लगाया है इसको इस परकार से मोड़ते हुए बीच में छोटा सा इसके भी निसान लगा दूँगी ठीक है जो यह मैंने निसान लगाया है इसको और इस निसान को बिचो बीच आना चाहिए यह देखिए इस परकार से रखूँगी दोनों साइड कटोरी और इनकी जो बीच की दूरी है लग बग दो इंच रखूंगी मैं यह देखिए मैं पहले से ही दो इंच पे निसान लगा देती हूँ यह देखिए इस परकार से रखूंगी अब मैं जो प्लेट से डल लूँगी उनके निसान लगा लेती हूँ यह देखिए इस परकार से और अब इनको हटा दूँगी और ये प्लेट्स वाले निसान आधा आधा इंस और उपर की तरफ लगाऊंगी ये देखिए ठीक है एह मैं इस दूसरे अस्तर पर भी उतार लूँगी ये निसान बिल्कुल बराबर करते हुए ये देखिए ये देखिए मैंने निसान उतार लिए अब मैं पहले निसान ये जो निसान लगाए ही इन पर प्लेट्स डालूँगी इस परकार से ये देखिए आपको डाल की बता देती हुए निचे वाले अस्तर में मैं अलग से डालूँगी ये प्लेट्स एक प्लेट्स इस साइड डालूँगी और जो ये उपर दो कपड़े हैं मेरे पास इन में अलग से डालूँगी ठीक है प्लेट्स मैं सभी इसी परकार से डालूँगी जो ये मैंने एक डाली है ठीक है ये देखिए मैंने फ्लेट्स डाल ली दोनों साइड अब मैं उपर वाले हिस्से को साइड में कर दूँगी इस परकार से और कटोरी लूँगी और इसको जो ये मैंने ये निशान लगाया था इसके बराबर और ये निशान उपर वाला इस निच्चे वाले निशान के बराबर लेते हुए ये देखिए निशान के निच्चे ले जाऊंगी और बिल्कुल देरे से इस पर दो सिलाई लगा दूंगी ये देखिए ये बिल्कुल इस निशान के बराबर आ रहा है इसी परकार से मैं दूसरी कटोरी को सेट कर दूंगी ठीक है ये देखिए मैंने दोनों कटोरी को इसके साथ सिलाई लगा दी अब मैं इसको उपर वाले इससे को सिद्दा करूंगी बिल्कुल ये देखिए और यहां से जो यह दोनों साइड की पलेट हैं इनको बिल्कुल बराबर बराबर मिलाऊंगी इस परकार से यह देखिए यह बिल्कुल बराबर आनी चाहिए और इसको निचे वाले अस्तर के साथ सिलाई लगा दूंगी या फिर चिपका सकते हो ठीक है यह देखिए टोरी लगके तयार हो चुकी है कितने बिल्कुल लग रही है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताईएगा